देखिए सीपीसी में आपका ये कल जो पढ़ाया गया था, गवर्नमेंट द्वारा वाद या गवर्नमेंट के अगेंस्ट वाद, यानी कि सरकार द्वारा मुकदमा, सरकार द्वारा मुकदमा और सरकार के विरुद्ध मुकदमा, इसमें से आपका क्वेश्चन बनता है। और आपका पहला पॉइंट ये बताया गया था कि सरकार के विरुद्ध कब मुकदमा किया जा सकता है, कब सूट फाइल किया जा सकता है, ये सीपीसी नहीं बताएगी। आपका इसका निर्धारण कॉन्स्टिट्यूशन से होगा। और अगर कॉन्ट्रैक्ट सरकार ने किसी से किया है, चाहे राज्य सरकार ने किया हो या केंद्र सरकार ने, तो वह मामला संविधान के आर्टिकल 299 से गवर्न होगा। और अगर सरकार के अधिकारियों ने, यानी कि लोक सेवकों ने या लोक प्राधिकारियों ने अगर कोई दोषपूर्ण कार्य किया है, रॉन्गफुल एक्ट किया है, यानी कि अगर कोई अपकृत्य या दुष्कृत्य किया है, तो कब हम सरकार के खिलाफ मुकदमा करके डैमेज या क्षतिपूर्ति की मांग कर सकते हैं, इसका निर्धारण अनुच्छेद 300 से होगा। यानी कि संविदा के मामले में आपका आर्टिकल 299 और आपका टाट के मामले में दायित्व राज्य का क्या होगा, ये 300 से कवर होगा। और इस पर आपका तीन चार केस भी कल बताया गया था। अब सरकार के विरुद्ध अगर मुकदमा करते हैं तो अगर सरकार करती है तो वादी के रूप में किसका नाम होगा, और अगर आप सरकार के विरुद्ध करते हैं तो प्रतिवादी किसको बनाएंगे, ये बातें आपका 79 से कवर होगी। यानी कि 79 सेक्शन बस वाद के पक्षकार बताता है। तो फिर एक बार याद रखिए, अगर केंद्रीय सरकार द्वारा मुकदमा किया जाता है तो वादी के रूप में नाम यूनियन ऑफ इंडिया होगा, भारत संघ होगा। और अगर केंद्र सरकार किसी के विरुद्ध मुकदमा कर, माने केंद्र सरकार के विरुद्ध आप मुकदमा करते हैं तो प्रतिवादी या विपक्षी या डिफेंडेंट के रूप में जो नाम होगा वह भी यूनियन ऑफ इंडिया यानी कि भारत संघ। यानी कि भारत में जुरिस्प्रूडेंस में अब आइए क्वेश्चन बना है, भारत में कौन विधिक व्यक्तित्व रखता है, यानी कि कौन जुरिस्टिक पर्सन है, दे देगा राष्ट्रपति, मंत्रिमंडल, प्रधानमंत्री और भारत संघ। तो यूनियन ऑफ इंडिया है यानी कि भारत संघ है, ये याद रखिए।
अब राज्यों में क्या होगा? अब राज्यों के मामले में क्या होगा? तो उस राज्य का नाम होगा। जैसे उत्तर प्रदेश अगर सरकार अगर किसी के खिलाफ मुकदमा करती है तो वादी का नाम उत्तर प्रदेश राज्य होगा, और आप अगर उत्तर प्रदेश सरकार के खिलाफ मुकदमा करते हैं तो प्रतिवादी के रूप में किसका नाम लिखेंगे? उत्तर प्रदेश राज्य का। ये दो बातें 79 में बताई गई हैं। फिर 80 नोटिस या सूचना की बात करती है और ये कहती हैं कि अगर कोई व्यक्ति सरकार के खिलाफ मुकदमा करना चाहता है या किसी पब्लिक सर्वेंट ने कोई गलती किया है और उसके लिए मुकदमा करना चाहता है, वह भी सिविल वाद, तो इसके लिए यह आवश्यक है कि पहले दो माह पूर्व इसकी सूचना दी जाए। तो कितने माह पहले सूचना दी जाएगी? दो माह पूर्व। <clears throat> अब सूचना लिखित होगी कि मौखिक, कल बताया गया लिखित होगी। और किसको सूचना दी जाएगी ये भी आपका एमपी और इत्यादि राज्य अंदर से पूछते हैं। तो लिस्ट याद रखना है कि किसको सूचना दी जाएगी। अगर राज्य का मामला है तो उस राज्य के सचिव को या जिस जिले में वह मुकदमा करना है उस जिले के किसको या कलेक्टर को। भाई ये याद रखिए। खंड दो हम बताए थे अस्सी का कि बिना सूचना दिए भी <clears throat> न्यायालय की इजाज़त लेकर आप मुकदमा कर सकते हैं, लेकिन न्यायालय न तो कोई अंतरिम अनुतोष देगा न ही कोई अंतिम, जब तक कि सरकार की बातों को सुन न ले। यानी कि भले ही बिना सूचना के अर्जेंट मामलों में आपने मुकदमा कर दिया, लेकिन बिना सरकार को सुने आपका न्यायालय कोई रिलीफ नहीं देगा। अब बिहार और झारखंड का क्वेश्चन था कि अंतरिम रिलीफ दे सकता है और कई लोग भ्रम खा गए। तो जो बेयर एक्ट नहीं पढ़ा रहता, ये पुछल्ले पत्रिकाओं से पढ़ा रहता है, तो उसमें लिखा है कि कोई अनुतोष नहीं दिया जा सकता। अब ये छोड़ दिया कि अंतरिम की अंतिम, यानी कि इंटरिम की फाइनल, तो दोनों अनुतोष नहीं दिया जा सकता जब तक कि सरकार को सुनवाई का मौका न्यायालय न दे दे। इसके बाद आपका एक आदेश और बताया गया था और वह आदेश 27 का रूल फाइव याद करना है। अगर प्रतिवादी गवर्नमेंट हैं तो न्यायालय जितना समय जवाब दाखिल करने के लिए कानूनन निर्धारित है, उस समय के बाद भी और समय दे सकता है। तो बस एक लाइन प्री के लिए याद रखना है कि और न्यायालय कितना समय दे सकता है तो दो मास का और समय दे सकता है एक्स्ट्रा, यानी कि सरकार है तो और कितना समय दिया जा सकता है कि अपना जवाब दाखिल करे दो मास का। इसके बाद आइए आपका अब आगे के सेक्शन देखा जाए, आपका 81 से भी यूपी में भी बन चुका है। 81 देखिए भाई 82 से बनता है ज़्यादा। 81 सेक्शन देखिए, गिरफ्तारी और स्वयं उपसंजात से छूट, यानी कि अरेस्ट से और पर्सनल एपियरेंस या व्यक्तिगत हाजिरी या पर्सनल एपियरेंस या स्वयं हाजिर होने से छूट दी जा सकती है। तो देखिए आपका, अगर कोई लोक अधिकारी हैं, यानी कि आपका पब्लिक अधिकारी हैं, ऑफिसर हैं, और वह ऑन ड्यूटी यानी कि पदी हैसियत में कोई गलत कार्य किया है, तो न्यायालय आपका अब क्या कर सकता है, उसके विरुद्ध जब मुकदमा होता है तो देखिए सिविल मामलों में उसे कुछ छूट दी गई है और वह छूट 81 में दी गई है। अब क्या क्या छूट है समझिए, दो खंड हैं। डिक्री के निष्पादन में से अन्यथा न तो वह गिरफ्तार किया जाएगा और न ही उसकी संपत्ति कुर्क होगी। इसका मतलब ये हुआ कि अगर कोई पब्लिक ऑफिसर था, उसके खिलाफ आपने सिविल वाद दायर किया तो उसे न तो गिरफ्तार करके जेल भेजा जाएगा और न ही उसकी प्रॉपर्टी कुर्क होगी। तो समस्या यहाँ ये आई कि कब उसे गिरफ्तार करके जेल भी भेजा जा सकेगा और कब उसकी संपत्ति अटैच या जब्त या कुर्क की जाएगी, जब उसके खिलाफ डिक्री पारित की गई और वह डिक्री का पालन नहीं कर रहा है, यानी कि मुकदमे के दौरान उसे गिरफ्तार करके जेल नहीं भेजा जा सकता और न ही उसकी संपत्ति कुर्क की जा सकती है। तो कब उसे गिरफ्तार करके जेल भेजा जा सकता है? जब डिक्री को एग्जीक्यूट कराया जा रहा है, यानी कि डिक्री को क्या कराया जा रहा है, निष्पादित।
अब आइए एक उदाहरण, ये मान लीजिए कि भाई नौकरी में था, उसकी पत्नी ने मेंटेनेंस का दावा किया तो गिरफ्तार करके उस, उसे जेल नहीं भेजा जा सकता, पहला नियम। ए के खिलाफ, आगे बैठिए भाई, देखिए इधर बैठिए, बैठिए वहीं बैठ जाइए। अब ऐसी दशा में ए के खिलाफ मेंटेनेंस की डिक्री प्रदान की गई, तो अब ये समस्या है कि अगर ए मेंटेनेंस डिक्री हो देने के बावजूद भी नहीं देता, तब ए की ए का वेतन अटैच भी किया जा सकता है और ए को गिरफ्तार करके जेल भी भेजा जा सकता है, भले वह सरकारी कर्मचारी हो। यानी कि एक लाइन ये याद रखना है कि डिक्री के निष्पादन में उसे भले गिरफ्तार करके जेल भेज दिया जाए, भले उसकी प्रॉपर्टी को कुर्क किया जाए, लेकिन मुकदमे के दौरान न तो वह गिरफ्तार होगा और न उसकी संपत्ति कुर्क होगी। दूसरा नियम ये है कि अगर न्यायालय को लगता है कि अगर उसे पर्सनल या व्यक्तिगत रूप से न्यायालय में बुलाया जाए तो लोक सेवा, लोक जो सेवा है, उस पब्लिक जो सर्विस है, उसको नुकसान पहुंचेगा, उसको हानि पहुंचेगा, यानी कि उसका अपाय शब्द लिखा है, अपाय होगा। अपाय मतलब कि लोक सेवा रुक जाएगी, तो ऐसी दशा में उसे व्यक्तिगत रूप से हाजिर नहीं होना है और अपने अधिवक्ता के माध्यम से वह क्या हो जाए, हाजिर। अब एक उदाहरण इस पर देखिए, मान लीजिए ट्रेन का एक चालक है, उसने कोई गलती की ऑन ड्यूटी, न्यायालय में उसके खिलाफ मुकदमा किया गया। अब न्यायालय ये देखता है कि अगर हम उसे व्यक्तिगत रूप से कोर्ट में हाजिर कराएंगे सिविल मामलों में, तो हो सकता है कि ट्रेन का परिचालन ही क्या हो जाए, रुक जाए, तो उसे भी छूट दे दी जाएगी कि तुम स्वयं न हाजिर हो, तुम किसके माध्यम से हाजिर हो जाओ, अपने अधिवक्ता के। अब आइए 82 देखा जाए। <clears throat> 82 में आपका बस एक लाइन याद करना रहता है, डिक्री का निष्पादन। यहाँ जो 82 अंडरलाइन कर लीजिएगा, 81 तो नहीं पूछा गया है, 82 से पूछा गया है। आपका झारखंड सहित तमाम राज्यों में प्री में ही केवल क्वेश्चन आता है और उसको सतर्क रहना है अगर सरकार के विरुद्ध या किसी लोक सेवक के विरुद्ध कोई डिक्री पारित की जाती है तो ऐसी दशा में उस डिक्री का निष्पादन कितने दिनों बाद ही कराया जा सकेगा? बस वही समय याद रखना है। यानी कि एक उदाहरण देखा जाए, मान लीजिए राज्य सरकार थी, राज्य सरकार के खिलाफ क्या पारित की गई? डिक्री पारित की गई और राज्य सरकार के खिलाफ न्यायालय द्वारा डिक्री को लागू कराना है। तो ऐसी दशा में अब समस्या ये आई कि क्या डिक्री पारित किए जाने के तुरंत बाद निष्पादन के लिए आवेदन दिया जा सकता है कि कुछ दिन इंतजार करना पड़ेगा? तो कुछ दिन इंतजार करना पड़ेगा और वह कितना दिन है? तीन मास। यानी कि अगर केंद्र सरकार के खिलाफ या राज्य सरकार के खिलाफ या किसी लोक अधिकारी के खिलाफ जो ऑन ड्यूटी गलती किया है उसके खिलाफ मुकदमा किया गया और राज्य सरकार या केंद्र सरकार या लोक सेवक के खिलाफ न्यायालय ने डिक्री पारित की और उसे अब लागू कराना है डिक्री को, तो उस डिक्री का निष्पादन डिक्री पारित किए जाने के कितने दिन बाद ही कराया जा सकेगा? तो समय याद रखिएगा कितने दिन बाद? तीन माह। अब ये तीन माह का समय क्यों दिया गया, इस पर गौर करना है। जुरिस्प्रूडेंशियल इसका बेस क्या है? भाई केंद्र सरकार है, राज्य सरकार है, लोक अधिकारी हैं। तीन माह का समय इसलिए दिया गया है कि तीन माह तक शांत रहेगा न्यायालय, अर्थात आप सक्षम हैं, आप सरकार हैं, आपको मौका दिया जा रहा है तीन माह कि आप तीन माह में आप क्या करिए, डिक्री का पालन कर लीजिए। अगर नहीं करते हैं तो कौन न्यायालय, कौन, कौन डिक्री का पालन करा देगा? न्यायालय। एक दूसरा उदाहरण देखिए, एक दूसरा उदाहरण मान लीजिए, मान लीजिए एक रेलवे स्टेशन है और 10 लाख रुपया आपका उस स्टेशन पर बिजली का बिल बकाया है। अब बिजली विभाग ने रेलवे स्टेशन के खिलाफ मुकदमा किया, वहाँ के खिलाफ, केंद्रीय सरकार के खिलाफ, फिर बिजली विभाग के पक्ष में डिक्री भी पारित हो गई। अब इस डिक्री को लागू कराना है तो लागू कराने में आपका तीन माह तक शांति से बैठना है। कितने माह?
यानी कि केंद्र सरकार को तीन मास का न्याय कानून मौका देता है कि जो डिक्री की रकम है आप तीन मास के अंदर बिजली विभाग को क्या करिए, दे दीजिए। अगर तीन मास के अंदर ये रकम नहीं दी जाती तो बिजली विभाग वाले न्यायालय में एप्लीकेशन देंगे और मांग करेंगे कि स्टेशन की ज़मीन को और मकान को कुर्क किया जाए, बेचवाया जाए और हमारा पैसा दस लाख जो है बिजली का बिल दिलवाया जाए। तो ये नियम है। <clears throat> बस एक लाइन इस नियम में ये याद रखना है कि ये जो नियम है ये केवल डिक्री के ही मामले में लागू नहीं होगा। अगर किसी न्यायाधिकरण ने यानी कि ट्रिब्यूनल ने आपका पंचाट दिया हो, अर्थात अधिनिर्णय दिया हो, अर्थात एवार्ड इंग्लिश में कहते हैं, सरकार के खिलाफ एवार्ड दिया हो या किसी सक्षम प्राधिकारी ने सरकार के खिलाफ कोई आर्डर पारित किया हो, तो इन आर्डरों को, पंचाटों को लागू कराने के लिए भी यही नियम लागू होगा। तो अगला क्वेश्चन यहाँ ये बना कि धारा 82 का नियम किन मामलों में लागू होगा? पहला, न्यायालय द्वारा दी गई डिक्री, फिर दूसरा किसी ट्रिब्यूनल या न्यायाधिकरण द्वारा पारित पंचाट या एवार्ड या किसी प्राधिकारी द्वारा दिए गए आदेश, उपर्युक्त सभी। तो हम क्या बताए हैं, केवल डिक्री में लागू होगा कि उपर्युक्त सभी में? उपर्युक्त सभी। आ सकता है नया क्वेश्चन कि किसमें अप्लाई करेगा, तो आपका जवाब रहेगा उपर्युक्त सभी। तो दो क्वेश्चन याद रखिएगा, फिर मैं बता दूं आपका कितने दिनों बाद ही डिक्री का निष्पादन सरकार के खिलाफ कराया जा सकता है पारित किए जाने के थ्री मंथ बाद। और ये नियम आपका किन मामलों में लागू होगा, केवल डिक्री में कि एवार्ड में भी कि आर्डर में भी कि तीनों में? तो तीनों में। दो क्वेश्चन याद रखना है। अब आइए <clears throat> 82 के बाद आपका अन्य देशीय कब मुकदमा लाएंगे, कम क्वेश्चन बनता है। आपका 87 ए हल्का सा याद रखना है, विदेशी राज्य और शासक की परिभाषा, एक लाइन इधर से क्वेश्चन बनता नहीं है भाई, बहुत मने अब आपका एक परसेंट चांस रहता है तो उतना को लेकर भाई पढ़ाया नहीं जा सकता। मैंने एक परसेंट को लेकर हम नहीं चल सकते क्योंकि भाई ऐसे ही सीपीसी बड़ी हैं। अब आइए देखा जाए एटी एट। एटी एट से आपका प्री में भी क्वेश्चन बनता है, मेंस में भी, इंटरव्यू में भी। अब 88 में इंटरप्लीडर सूट है। अब 88 डायरेक्ट आ जाइए। 88 में इंटरप्लीडर सूट है, अंतराभिवाची वाद कहा जाता है। तो आपका क्वेश्चन कैसे कैसे बने हैं, पहले क्वेश्चन का मॉडल देख लिया जाए। आपका बिहार और झारखंड और बिहार झारखंड इत्यादि राज्यों में बना है। तो जब भी सेक्शन 88 पढ़िए इंटरप्लीडर सूट या अंतराभिवाची वाद, तो इसके लिए जो प्रोसीजर दिया गया है, इसके लिए जो प्रक्रिया दी गई है, वह सीपीसी के प्रथम अनुसूची के आर्डर 35, यानी कि आपका पढ़ना कहाँ से कहाँ तक है, तो 88 रीड विथ आपका आदेश कौन सा 35। अब साम देखिए इसको डिटेल में थोड़ा, तब भाई आपका समय लगेगा इसमें। थोड़ा समझिए कैसे क्वेश्चन बनता है और एक एक शब्दों को आपका तोड़कर कह सकते हैं कि उसमें एसेंशियल एलिमेंट भी हमें निकालना है और उसी की व्याख्या करना है और तुरंत आपका आदेश, माने जो आदेश पढ़ना है यहाँ आपका 35 पढ़ना है। तो फिर एक बार अच्छे से तैयार रखिए। पहला क्वेश्चन तो ये हो गया कि इंटरप्लीडर जो सूट है उसका, उसके बारे में सब्सटेंसिव प्रावधान यानी कि सारवान प्रावधान आपका किस कह सकते हैं कि सेक्शन में दिया गया है, तो वह जो आपका सेक्शन पढ़ेंगे कौन सा सेक्शन है, 88। दूसरा क्वेश्चन ये बनता है कि अंतराभिवाचीवाद या इंटरप्लीडर सूट के बारे में प्रोसीजर कहाँ दिया गया है, तो आर्डर 35 मिलाने के लिए पहला आ जाता है। अब आइए देखा जाए सामान्य नियम देखा जाए भाई।
जब भी इसको मेंस में लिखिए या प्री में पढ़िए <clears throat> तो जनरल नियम पढ़ा जाता है, जनरल रूल या सामान्य नियम। सामान्य नियम के बाद आपका एक्सेप्शन पढ़ा जाता है, अपवाद आपका 88। इसके बाद आपका एक उदाहरण देखा जाएगा और आप उसी उदाहरण पर आपका पूरा जो धारा है और आपका जो पूरी आर्डर में, आर्डर 35 में जो नियम है, एक ही उदाहरण पर हम चलाएँगे, एक सटीक उदाहरण लेंगे। देखिए जनरल रूल पहले देखिए, सामान्य नियम यह है कि, यानी कि जनरल रूल यह है सिविल मामलों में कि वादी, वादी वाद दायर करता है प्रतिवादी के विरुद्ध, यानी कि जो आपस में प्लीडिंग करते हैं, अभिवचन करते हैं, जिनके बीच आपस में विवाद होता है, एक होता है वादी और दूसरा प्रतिवादी, यानी कि एक होता है प्लेंटिफ और दूसरा डिफेंडेंट होता है। तो आइए एक पहले सामान्य नियम पर उदाहरण देखिए। मान लीजिए कि ए ने बी को पाँच हजार रुपया उधार दिया था और बी यह पैसा लौटा नहीं रहा है, तो ए बी के खिलाफ पाँच हजार रुपये के दावे के लिए वाद दायर किया। तो ए ने सूट फाइल किया है किसके विरुद्ध? बी के विरुद्ध। तो आप लोग ये बताइए कि जनरली विवाद किसके किसके बीच है? वादी और प्रतिवादी के बीच है, यानी कि किसके बीच है? ए और बी के बीच, यानी कि आपस में लड़ कौन रहे हैं, कौन आपस में, बोतल हटा दीजिए, बैठिए इधर बैठिए, यानी कि आपस में लड़ कौन रहे हैं, बंद कर दीजिए थोड़ी देर, कूलर भाई दिक्कत हो रही हो तो। आपस में लड़ कौन रहे हैं, तो फिर एक बार देखिए, आपस में देखिए, बंद कर दीजिए कूलर थोड़ी देर, नीचे से बंद करिए, मौसम सही है अभी, सेकंड पीरियड में चलेगा, एक चल। देखिए इस उदाहरण में आपस में प्लीडिंग कौन कर रहे हैं, आपस में अभिवचन कौन कर रहे हैं, मुख्य विवाद किसके बीच है, आपका मेन डिस्प्यूट किसके बीच है, तो बताइए किसके किसके बीच है? ए और बी, भाई किसके बीच है?
तो सामान्य नियम अब याद कर लीजिए, जनरल रूल ये है कि किसी भी सूट में, किसी भी मुकदमे में मुख्य विवाद वादी तथा प्रतिवादी के बीच होता है और वादी और प्रतिवादी दोनों एक दूसरे के विरुद्ध प्लीडिंग करते हैं, अभिवचन करते हैं, अर्थात अपनी अपनी अपने अपने कथनों को न्यायालय के समक्ष प्रस्तुत करते हैं। लेकिन अब लेकिन लगाकर चलना है, लेकिन जो सेक्शन 88 में इंटरप्लीडर सूट दिया गया है, अंतराभिवाची वाद दिया गया है, इस सामान्य नियम का एक्सेप्शन है, इस सामान्य नियम का अपवाद है। और वहीं झारखंड और तमाम राज्य पूछ रहे हैं इस समय, अपवाद हो गया तो अपवाद हो गया का मतलब ये हुआ कि ए ने मुकदमा किया बी तथा सी के खिलाफ, और मुख्य विवाद वादी और प्रतिवादी के बीच नहीं है, लेकिन मुख्य विवाद किसके बीच है? प्रतिवादियों के बीच। अर्थात इंटरप्लीडर सूट एक ऐसा स्पेशल सूट है जिसमें मुख्य विवाद वादी और प्रतिवादी के बीच न होकर आपका आपस में जो विवाद होता है वह डिफेंडेंटों के बीच होता है, यानी कि प्रतिवादियों के बीच। तो पहला नियम ये याद रखिए, आपस में विपक्षी ही लड़ते हैं तो कम से कम विपक्षियों की संख्या याद रखिए कितनी होनी चाहिए, दो। भाई ये विपक्षी दो रहेंगे तभी तो आपस में लड़ेंगे। तो यानी कि अंतराभिवाची वाद में प्रतिवादियों की संख्या कम से कम कितनी होनी चाहिए? पहला अगला क्वेश्चन, तो कितना मार्क कराएँगे? दो। दूसरा क्वेश्चन, अंतराभिवाची वाद में मुख्य विवाद किसके बीच होता है? वादी प्रतिवादी, वादी वादी, प्रतिवादियों के बीच, इनमें से कोई नहीं। तो यही किसके बीच? हाँ सही बता रहे हैं भाई, प्रतिवादियों के बीच। अंतराभिवाची वाद में कौन एक दूसरे के विरुद्ध प्लीडिंग करते हैं, अभिवचन करते हैं? तो अभिवचन माने विवाद। अब लीगल तौर पर आइए, अब वो सामान्य बातें समाप्त, जो सामान्य भाषा में बताया गया, अब लीगल तौर पर अंतराभिवाची वाद में कौन व्यक्ति को किन कौन व्यक्ति आपस में प्लीडिंग करते हैं, अभिवचन करते हैं? तो आप प्रतिवादी ही करते हैं, वादी नहीं करता। तो आखिर ये कैसे होगा कि वादी आपस में लड़ जाएं, माने प्रतिवादी आपस में लड़ जाएं? तो अंतराभिवाची वाद एक स्पेशल सूट है।
जिसमें कि मुख्य विवाद वादी प्रतिवादी के बीच न होकर किसके बीच होता है? प्रतिवादियों के। तो वादी क्यों ऐसा सूट दायर करेगा, क्या करेगा? तो अब आइए एक उदाहरण देखा जाए तब सही रहेगा भाई। मान लीजिए कि डी एक व्यक्ति है, ध्यान से उदाहरण समझिए। डी एक व्यक्ति है और यह व्यक्ति बैंक में लाकर रखा है, यानी कि अपने नाम से क्या रखा है? लाकर रखा है। डी की मृत्यु हो जाती है, भाई डी मर जाता है, तो बताइए लाकर के जो हकदार होंगे वह कौन व्यक्ति होंगे? तो डी के जो विधिक प्रतिनिधि होंगे, यानी कि डी के लीगल रिप्रेजेंटेटिव होंगे, वहीं उस लाकर के धन के क्या होंगे? हकदार। तो विधिक प्रतिनिधि बनाइए उदाहरण में, मान लीजिए कि बी पुत्र है डी का और सी पुत्री है, और ए को बना लिया जाए बैंक वाला। ध्यान से समझिए उदाहरण, इसी उदाहरण पर पूरा हम बताएंगे। ए हो गया बैंक वाला मैनेजर, डी लाकर रखा है, अब डी मर गया है, डी के एक पुत्र बी हैं और एक पुत्री सी है। अब बी आता है बैंक वाले के पास और कहता है कि पिताजी मुझे मानते थे और लाकर की चाबी मुझे दो, पूरा हक मेरा है। तब तक पुत्री भी आ जाती है <laughs> मैनेजर के पास और कहती है कि लाकर का धन मुझे दो, पिताजी मुझे मानते थे, इस निकम्मे को नहीं मानते थे और मुझे मानते थे, अतः लाकर की चाबी दे दो, इस धन का हकदार मैं हूँ। तो बताइए अब बेचारा बैंक वाला क्या करे? तो बैंक वाला इंटरप्लीडर सूट दायर करे, यानी कि कौन इसमें अंतराभिवाचित वाद दायर करेगा? ए। ए न्यायालय में वाद दायर करता है और न्यायालय से मांग करता है कि हजूर जो बी और सी हैं ये एक दूसरे के विपरीत दावा करते हैं। बी कहता है कि ये लाकर का धन मेरा, सी कहती है कि लाकर का धन मेरा है, मुझे समझ में नहीं आ रहा है कि लाकर का धन किसको दूं, मैं इस लाकर के धन का हकदार नहीं हूँ, मुझे केवल क्या चाहिए, लाकर का जो किराया बाकी है, यानी कि लाकर रखते हैं तो लोग किराया देते हैं मंथली, तो लाकर का हमें किराया दिलवा दीजिए और हमें मुकदमे का क्या दिलवा दीजिए, खर्चा। और आप बता दीजिए कि हम बी को ये लाकर का धन दे दें कि सी को दे दें, किसको दें, आप बता दीजिए।
यानी कि ए आपका इसलिए जो व्यक्ति मुकदमा करता है उसमें आपका उस प्रॉपर्टी में उसका हित केवल ये है कि उसे खर्चा मिल जाए और अगर उसका किराया या, या प्रभार बाकी है वह मिल जाए। वह व्यक्ति संपत्ति का हकदार नहीं है। तो बताइए आप लोग इस उदाहरण में क्या बैंक वाले संपत्ति के हकदार हैं? नहीं। हकदार कौन है? बी और सी। लेकिन बी और सी आपस में ही क्या हो गए हैं? लड़ बैठे हैं। तो कौन इंटरप्लीडर सूट दायर करेगा? ए। और कहेगा न्यायालय से कि हजूर आप निर्णित कर दीजिए, आप डिसीजन दे दीजिए कि ये लाकर का धन मैं किसको दूं और मुझे परित्राण दीजिए। परित्राण मतलब कि मुझे उन्मुक्त करिए, मेरा और कोई हित नहीं है, मेरा पैसा किराया जो बकाया है दिलवा दीजिए और कास्ट जो लगा है यानी कि खर्चा दिलवा दीजिए। तो आप लोग खुद बताइए कि जो मुकदमा करता है उसका इंटरेस्ट केवल क्या है? तो प्रभार या चार्ज है और कास्ट है कि हमें क्या दिलवाइए? प्रभार यानी कि लाकर का किराया और मुकदमे का क्या खर्चा। वह दूसरे वह हकदार व्यक्ति को संपत्ति देने के लिए तत्पर और क्या है? तैयार हैं। और अपने को क्या दिलवाने के लिए तत्पर हैं? छुटकारा। स्पष्ट लिखा है बेरक में कि हमें क्या दे दीजिए? परित्राण। इस विवाद से क्या करिए? मुक्त करिए। तो आप लोग अब बताइए कि भाई इंटरप्लीडर सूट में विवाद किसके बीच है? वादी प्रतिवादी के बीच है कि प्रतिवादियों के बीच विवाद है? किसके बीच विवाद है? कौन आपस में एक दूसरे के खिलाफ अभिवचन करते हैं? कौन एक दूसरे के खिलाफ मांग करते हैं? वादी नहीं, कौन कर रहा है इसमें? प्रतिवादी। तो यही जो वाद होगा आपका इंटरप्लीडर सूट कहलाएगा। अब ये मुकदमा दायर करेगा तो क्या प्रोसीजर अपनाया जाएगा, इसके लिए प्रक्रिया किस सेक्शन में दिया गया है, आपने किस आर्डर में? आर्डर थर्टी फाइव। हल्का सा समझ लीजिए तब बेरक शुरू करते हैं भाई। पहले हाँ भाई जिसको न समझ में आया हो बताइए, फिर आपका एक उदाहरण लिया गया केवल, फिर बताया जाएगा, क्योंकि ये जब तक कंसेप्ट नहीं आएगा बेयर एक्ट पढ़ने से कोई मतलब नहीं है। तो न आया हो तो फिर बताया जाए एक बार, नहीं तो आगे बढ़ा जाए दो चार लाइन। अब देखिए, अब न्यायालय क्या करेगा भाई? न्यायालय को विकल्प प्राप्त है कि पहले ही सुनवाई में ए का खर्चा दिलवा दे और ए का किराया दिलवा दे और कहे कि तुम अब यहाँ से क्या हटो, बाहर। और इन प्रतिवादियों में से एक को कहाँ प्रतिस्थापित कर दे, वादी के रूप में। तो एक मान लीजिए सी को वादी के रूप में कर दे और अब सी और बी आपस में क्या करेंगे, लड़ेंगे। या न्यायालय चाहे तो पहली सुनवाई में अगर देखता है कि भाई विवाद समाप्त हो चुका है तो पहली सुनवाई में फैसला सुना दे और विवाद का पूरी तरह निपटारा करा दे, कोई दिक्कत नहीं। यानी कि बी और सी रजामंद हो गए बाद में, पहले लड़ाई कर रहे थे क्योंकि लाकर हैं, बीस साल तक लड़ेंगे, दस साल तक सिविल मामला, तो का एक पैसा भी नहीं मिलेगा। इससे अच्छा है कि आपस में समझौता कर लें लोग और समझौता करके पूरे लाकर का धन दोनों लोग क्या करें, निकाल। अब न्यायालय जो फैसला दे, हो सकता है दे दे कि लाकर का आधा धन बी पाएगा और आधा धन कौन पाएगी, सी पाएगी, तो उस अनुसार उस लाकर की संपत्ति का इन लोगों के बीच बंटवारा किया जाएगा। अब आदेश 35 का जो लास्ट नियम है वहीं से ज़्यादा क्वेश्चन उठता है कि क्या किराएदार मालिक के खिलाफ या एजेंट अपने प्रमुख के खिलाफ इंटरप्लीडर सूट दायर कर सकता है कि नहीं? सामान्यतः नहीं। और लास्ट जो नियम है उसी में दो एलिस्ट्रेशन दिए गए हैं, बार बार वही एलिस्ट्रेशन अटैक करता है, तो अभी बताया जाएगा, उसका नियम भी बताया जाएगा और कोरिलेट भी किया जाएगा। लेकिन आगे देखा जाए, अब सेक्शन शुरू करिए भाई, पहले सेक्शन 88 को समझ लीजिए और तब आर्डर पर हम आते हैं। देखिए अब सेक्शन उठाइए और सेक्शन में एक एक चीज़ें समझते रहिए। देखिए भाई आपका अंतराभिवाची वाद कहाँ दायर किया जा सकेगा, माने कब दायर किया जाएगा। देखिए जहाँ दो या अधिक व्यक्ति, यानी कि पहला पॉइंट निकालते रहिए, यानी कि जो व्यक्तियों की संख्या होनी चाहिए वह दो या क्या होना चाहिए, अधिक। देखिए इस उदाहरण को भी लेकर चलना है भाई आपका।
इस उदाहरण को बनाए रखा जाए क्योंकि आपका ए है बैंक वाला, बी सी आपका डी के पुत्र पुत्री हैं, डी क्या हो चुका है, मर चुका है, और क्योंकि उदाहरण पर ही तो चलेगा तो दो ही बनाया जाए प्रतिवादी, भाई पुत्र पुत्री लंबा बहुत हो जाएगा। तो अब एक एक शब्दों को आप तोड़िए, देखिए बेयर एक्ट में कैसे अलग किया जाता है, नए लोग भी समझे। देखिए जहाँ दो या दो से अधिक व्यक्ति, इसका मतलब ये हुआ कि इंटरप्लीडर सूट के लिए जो व्यक्तियों की संख्या होनी चाहिए वह या तो कम से कम दो हो या दो से क्या हो। तो तुरंत पॉइंट पकड़ते रहिए। अगर एक ही व्यक्ति डिमांड कर रहा है, यानी कि मान लीजिए केवल बी ही डिमांड कर रहा है और सी का कोई डिमांड नहीं है, यानी कि विवाह जो हक मांग रहा है वह एक ही व्यक्ति है, तब इंटरप्लीडर सूट दायर नहीं किया जाएगा, क्योंकि इंटरप्लीडर सूट के लिए यह आवश्यक है कि जो विपक्षी हैं उनकी संख्या कम से कम कितनी हो, दो। दो से अधिक भी हो सकते हैं। हो सकता है कि पूरा क्रिकेट टीम हो, यानी कि आपका छः मान लीजिए लड़के और पांच आपका लड़कियां हो, तो कितने हो गए, ग्यारह। और ग्यारहों लोग कहाँ धावा बोल दे रहे हैं, मैनेजर के पास, कि मैनेजर के पास कि हमें क्या दो लाख का पैसा। तो दो कम से कम, अधिकतम के लिए कोई संख्या निश्चित नहीं है। अब आगे आइए, दो अगला शब्द देखिए, उसी ऋण धनराशि या अन्य चल या अचल संपत्ति के बारे में, यानी कि आपका विवाद किसके बारे में है, इंटरप्लीडर सूट किसके बारे में दायर किया जाएगा, तो क्या डेट या ऋण के बारे में दायर किया जा सकता है कि नहीं, किया जा सकता है। किसी धनराशि के बारे में दायर किया जा सकता है कि नहीं, किया जा सकता है। कोई मूवेबल प्रॉपर्टी चल संपत्ति के विवाद के बारे में दायर किया जा सकता है कि नहीं, किया जा सकता है। और कोई अचल संपत्ति यानी कि इमूवेबल प्रॉपर्टी, इसका मतलब ये हुआ कि हमने तो उदाहरण केवल बैंक वाला बताया, तो जो दो मांग रहे थे बैंक मैनेजर से, अब उसका दायरा आप थोड़ा व्यापक कर दीजिए।
हो सकता है कि किसी व्यक्ति को ऋण दिया गया हो और उस ऋण को मांगने वाले दो या दो से क्या हो अधिक। या हो सकता है कि कहीं कोई धनराशि जमा की गई हो और उस धनराशि को मांगने वाले दो या दो से क्या हो गए अधिक। तो धनराशि भी बना दिया जाए, जैसे कि एक मान लीजिए डी का खाता बैंक में था और नहीं, पहले ऋण का तो उदाहरण दिया जाए तब तो धनराशि का। मान लीजिए इस उदाहरण में डी ने आपका ए को उधार दिया था, डी मर गया, उसका पुत्र बी है, पुत्री सी है और दोनों ए के पास जाकर पिताजी द्वारा दिए गए ऋण की मांग कर रहे हैं। अब ए कंफ्यूज हो गया कि हम उधार किसको चुकाएं, तो ए क्या कर दे, आपका इंटरप्लीडर सूट दायर करे और न्यायालय से मांग करे कि हजूर आप ही बता दीजिए कि हम ये जो ऋण उधार इनके पिता से लिए थे इनके पुत्र को दे कि पुत्री को कि दोनों को। ये सही है। या धनराशि तो एक बैंक में कुछ रकम जमा कराइए, लाकर छोड़िए अब, क्योंकि शहर एक पर उदाहरण चला जाए। डी ने बैंक में पाँच लाख रुपया जमा किया था, डी मर गया, अब पुत्र जा रहा है कि हमें पैसा दिया जाए, पुत्री जा रही है कि हमें पैसा दिया जाए। पुत्र कह रहा है कि आपका हमें पैसा दिया जाए, पुत्री कह रहे हैं कि पिताजी हमसे वादा किए थे कि पाँच लाख रुपया जमा किया हूँ, अगर बीच में कोई आकस्मिक घटना घट गई तो तुम पाँच लाख रुपया निकाल लेना, भाइयों का क्या भरोसा, अगर तुम्हारी शादी नहीं करे भाई तो ये पाँच लाख रुपया निकाल लेना और तुम्हारे आगे काम आएगा। ये हो सकता है, तमाम समस्याएँ ऐसी हैं भाई, आपका तमाम समस्याएँ समाज में ऐसी हैं कि जहाँ की मैं बता दूँ ये समस्या गंभीर होकर आ रही हैं। अभी एक और लड़की पहले पढ़ती थी, और नाम नहीं लिया जाएगा भाई, उसके साथ भी ये समस्या आई। माता पिता थे पढ़ाए, आपका माता जी एक्सपायर कर गई, पिताजी ने पिताजी को हार्ट की बीमारी थी और वह कुछ पैसा लड़की के नाम जमा किए थे, पिताजी भी एक्सपायर कर गए। ये सत्य घटना है।
और पिताजी के एक्सपायर करने के बाद भाई लोग रुचि ही नहीं ले रहे हैं शादी करने में, यानी कि सुस्त पड़े हैं। तो हमारे यहाँ फ़ोन आया तो उसकी सहेली को हमने सलाह दिया कि भाई आप इसका ब्रेन वाश करिए, क्योंकि एक समय के बाद खतरा उत्पन्न हो जाएगा और तमाम समस्याएँ आएँगी। अपना भाइयों पर दबाव बनाए कि हम माने किसी तरह या दूसरे के माध्यम से, रिश्तेदार के माध्यम से ही कि भाई आपका हमारी शादी कराई जाए, क्योंकि एज भी हम हो गई है। तो भाई ऐसी दशा में ये सामाजिक समस्या तमाम आ रही है। अब ये है कि भाई भगवान न करे कि और किसी के साथ आए, लेकिन समाज है और आपका तमाम प्रकार के लोग हैं इस समाज में, यानी कि कबीरा इस संसार में भांति भांति के लोग। तो कुछ भाई ऐसे हैं जो बहन के लिए जान भी निछावर कर देते हैं, यानी कि पूरा ताकत लगाते हैं कि हमारी बहन भले पिताजी माताजी नहीं हो, सुखपूर्वक रहे। और कुछ भाई लीचड़ हैं जो <laughs> चाहते हैं कि विवाह हो जाएगा तो संपत्ति ले लेगी इत्यादि होगा, यानी कि संपत्ति के लालच में भी रहते हैं कि पिताजी का पूरा पैसा जमा किया हुआ क्या होगा, खर्चा हो जाएगा। तो तमाम चीज़ें सामाजिक हैं भाई, उससे हमें लेकिन एक दो उदाहरण बताया जाता है कि ऐसा भी समाज में देखने को आ रहा है। तो फिर एक बार देखिए, आपका धनराशि हो गई, यानी कि बैंक में पिताजी जमा किए थे, कौन कौन मांगने पहुंच गया, पुत्र और पुत्री दोनों। इसके बाद कोई चल संपत्ति, तो चल संपत्ति में आपका हो सकता है कोई बस हो या सोना चांदी हो, सोना चांदी भी तो चल संपत्ति है, या कोई अन्य सामान है। और अचल संपत्ति यानी कि जमीन जायदाद हो, मकान हो, जमीन हो, तो इसके लिए विवाद उत्पन्न हो गया। अगला शब्द देखिए, फिर अब तोड़िए आगे भाई। जहां दो या अधिक व्यक्ति उसी ऋण, धनराशि या अन्य चल या अचल संपत्ति के बारे में एक दूसरे के प्रतिकूल दावा कर रहे हों। अब आइए इस उदाहरण में आपका बी और सी आपका एक दूसरे के क्या कर रहे हैं, प्रतिकूल दावा। एक दूसरे के प्रतिकूल दावा का मतलब ये हुआ कि बी कह रहा है कि ये धन मुझे दे दीजिए, सी को न दीजिए, और सी कह रही है कि हे बैंक वाले ये धन लाकर का मुझे दो, मेरे भाई को न दो। तो यही आपको पॉइंट पकड़ना है कि मुख्य विवाद किसके बीच है, प्रतिवाद माने विपक्षियों के बीच विपक्षी एक साथ दावा कर रहे हैं, माने लेकिन एक दूसरे के क्या कर रहे हैं? अगेंस्ट में। अगर ये आपस में मिल जाए तो विवाद का कोई प्रश्न ही नहीं उत्पन्न होता भाई। तो ये जो विपक्षी दावा करते हैं, यह एक दूसरे के क्या करते हैं? अगेंस्ट में विपरीत करते हैं। यानी कि अब आइए, हाँ, दावा किसी ऐसे अन्य व्यक्ति से करते हैं, यानी कि जो ये दावा कर रहे हैं ये अन्य व्यक्ति से कर रहे हैं, तो यहाँ अन्य व्यक्ति कौन हो गया? बैंक वाला। उदाहरण में अन्य व्यक्ति कौन हुआ? बैंक वाला। यानी कि बी पुत्र था, सी पुत्री थी, ये आपस में एक दूसरे के विरुद्ध दावा कर रहे हैं, तो दावा किससे कर रहे हैं? तो किसी अन्य व्यक्ति से। तो अन्य व्यक्ति इस उदाहरण में कौन हो गया? बैंक का मैनेजर। अब अगला देखिए, ऐसे अन्य व्यक्ति से करते हैं दावा जो प्रभारों या खर्चों से भिन्न किसी हित का उसमें दावा नहीं रखता। यानी कि जिस व्यक्ति से आपका दावा किया गया है उस व्यक्ति का उस संपत्ति में केवल इंटरेस्ट या लगाव या हित इतना ही है कि वह आप अपना प्रभार चाहता है, यानी कि चार्ज चाहता है, यानी कि आसान भाषा में लाकर का किराया चाहता है, या कास्ट चाहता है, यानी कि क्या चाहता है? खर्चा। और प्रभार और खर्चे के अलावा अन्य व्यक्ति का उस संपत्ति में कोई इंटरेस्ट है कि नहीं? नहीं है। तो जिस व्यक्ति से दावा किया जा रहा है उसे और कोई मतलब नहीं है, उसे बस ये मतलब है कि हमारा क्या मिल जाए भाई, प्रभार या किराया मिल जाए और हमें जो खर्चा लगा है वह मिल जाए। अगला शब्द देखिए, खर्चों से भिन्न किसी हित का उसमें दावा नहीं करता और जो अधिकारवान दावेदार को उसे देने या परिदत्त करने के लिए तैयार हैं। यानी कि इस उदाहरण में जो अन्य व्यक्ति हैं वह अधिकारवान व्यक्ति को ऐसा धन या ऋण या चल संपत्ति या अचल संपत्ति देने के लिए तैयार हैं। यानी कि इस उदाहरण में बैंक वाला बी या सी में से किसी को भी ऐसा जो लाकर का धन है वह देने के लिए तैयार हैं कि तैयार नहीं है? तैयार हैं। कौन तैयार हैं? अन्य व्यक्ति। अन्य व्यक्ति कौन हो गया इस उदाहरण में? ए। अगला शब्द देखिए, तैयार हैं। वहाँ ऐसा अन्य व्यक्ति समस्त ऐसे दावेदारों के विरुद्ध अंतराभिवाची वाद उस व्यक्ति के बारे में जिसे संदाय या परिदान किया जाएगा, यानी कि इसका मतलब अब अंतराभिवाची वाद कौन दायर करेगा? जितने लोग डिमांड कर रहे हैं उन सबके विरुद्ध दायर होगा, लेकिन अंतराभिवाची कौन दायर करेगा? वह अन्य व्यक्ति। तो बताइए इस उदाहरण में अन्य व्यक्ति कौन है? ए। तो अंतराभिवाची वाद दायर कौन करेगा? वह अन्य व्यक्ति जिससे हक की मांग की जा रही है। तो इस उदाहरण में बैंक मैनेजर हो गया, जिससे लाकर का धन कौन मांग रहे हैं? बी तथा सी। अगला शब्द देखिए, पर हाँ, अगला अंतराभिवाची वाद के व्यक्ति के बारे में संदाय या परिद, परिदान किया जाए विनिश्चय अभिप्राप्त करने के लिए, यानी कि ए न्यायालय में इंटरप्लीडर सूट दायर कर सकेगा और इसलिए कर सकेगा कि किसे ये लाकर का धन हम दें, यानी कि किसे संदाय करें, ये न्यायालय बता दे और जिसको बता देगा उसे मैं क्या करूँगा, दे दूँगा। लेकिन हमारा भी हक है और हमारा हक ये है कि जो लाकर का क्या है किराया और जो मुकदमे में हमें क्या लगा है खर्चा, वो न्यायालय हमें क्या करे, दिलवा दे। अगला सब देखिए, विनिश्चय अभिप्राप्त करने के लिए यानी कि न्यायालय से डिसीजन लेने के लिए और अपने लिए परितर परित्राण अभिप्राप्त करने के प्रयोजन से संस्थित कर सकेगा, दायर कर सकेगा। यानी कि परित्राण शब्द लिखा है। परित्राण मतलब कि हमें मुक्त किया जाए, यानी कि बैंक का मैनेजर ये कहता है कि हमारा लाकर का किराया जो बाकी है दिलवा दिया जाए और जो खर्चा मुकदमे में लगा है वो दिलवाया जाए। हजूर हमें मुक्त करिए, हम इस लपड़े में या चपड़े में, इस विवाद में नहीं पड़ना चाहते। आप डिसाइड कर दीजिए कि पुत्र को हम लाकर का धन दे दें कि पुत्री को, और हमें इस विवाद से क्या करिए। परित्राण मतलब क्या हुआ? छोड़ दीजिए, मुक्त करिए, हम इस विवाद में पड़ना नहीं चाहते। तो आगे देखिए भाई अगला शब्द आपका परंतु है, परंतु जहाँ ऐसा कोई मुकदमा या वाद लंबित है जिसमें सभी पक्षकारों के अधिकार उचित रूप से निर्धारित किए जा सकते हैं, वहाँ कोई इंटरप्लीडर सूट दायर नहीं किया जाएगा। यानी कि पहला परंतु ये बताता है कि कब बैंक वाला इंटरप्लीडर सूट दायर नहीं कर सकता। तो ये नियम बताया गया है कि अगर पहले से न्यायालय में कोई विवाद चल रहा है लाकर को लेकर और जिसमें बी को लाकर का धन दिया जाए कि सी को दिया जाए, ये उसमें डिसाइड हो सकता है, तो अब बैंक वाला जबरदस्ती इंटरप्लीडर सूट दायर न करे। इसका मतलब ये हुआ कि अगर बी ने सी के खिलाफ, यानी कि पुत्र ने किसके खिलाफ, पुत्री के खिलाफ पहले से ही क्या दायर कर रखा है वाद, माने आपस में ये पहले से ही लाकर का धन के लिए मुकदमा कर चुके हैं, तो क्या बैंक वाला अब इंटरप्लीडर सूट दायर करे? नहीं, क्योंकि जब ये आपस में लड़ रहे हैं और उसमें जो फैसला आएगा उसके अनुसार धन का लेन देन होगा, तो इंटरप्लीडर सूट दायर करने की अब कोई आवश्यकता नहीं है। क्यों नहीं है? क्योंकि बी और सी तो पहले से ही क्या कर चुके हैं, मुकदमा। तो इस प्रकार आपका धारा अट्ठासी समाप्त हुई। अब इंटरप्लीडर सूट दायर करने के बारे में प्रक्रिया आदेश पैंतीस में है, तो अब आदेश पैंतीस निकाल लीजिए और उसमें देखिए आपका जो महत्वपूर्ण चीज़ें हैं वह बताई जाए। निकाल लीजिए भाई आडे आदेश थर्टी फाइव, आदेश आपका पैंतीस। देखिए आदेश पैंतीस जब भी पढ़िए इंटरप्लीडर सूट को साथ में देखिए आपका प्रक्रिया क्या है। अब आपका आदेश पैंतीस का नियम वन निकालिए, अंतराभिवाची वाद में वाद पत्र। अब आइए अंतराभिवाची वाद में वाद पत्र दायर कराइए। एकदम सेम इसी उदाहरण पर चलते रहना है, बैंक वाले ही सबसे अच्छा उदाहरण है। फिर एक बार हम उदाहरण बता रहे हैं, लास्ट तक इसी उदाहरण पर चलते रहे ताकि कोई समस्या ना आए। आपका बी बना लिया जाए सी, और जो मर गया है उसको क्या बनाया जाए डी। देखिए भाई आपका अब अंतराभिवाची वाद बैंक वाला दायर करेगा तो फिर एक बार भाई उदाहरण बनाइए, बैंक वाला इसमें कौन था? ए। और जो बैंक में लाकर रखा था वह कौन था? डी। डी के मरने के बाद कौन एक दूसरे के खिलाफ आपका दावा कर रहे हैं कि हमें दो हमें दो, तो आपका बी और सी। बी पुत्र था और सी डी की क्या है? पुत्री। अब एकदम सही रहेगा, मैंने अब आसानी से समझ में आएगा। देखिए अब आगे आदेश 35 का अब रूल वन देखिए। इंटरप्लीडर सूट में वाद पत्र, अंतराभिवाची वाद में वाद पत्र। तो बताइए वाद पत्र कौन दायर करेगा? मुकदमा अंतराभिवाची इस उदाहरण में कौन करेगा? ए। भाई ए करेगा तो अब बेयर एक्ट से धारा अट्ठासी आई है। ए का उस मामले में केवल इंटरेस्ट इतना है कि उसको किराया या प्रभार मिल जाए और उसका खर्चा न्यायालय दिलवा दे और उसको परित्राण कर दे और ये न्यायालय विनिश्चित कर दे कि कौन दावेदार हकदार हैं, यानी कि बी हकदार हैं कि कौन है सी। तो जब ए सूट फ़ाइल करेगा, प्लेंट दायर करेगा, वाद पत्र दायर करेगा, तो वाद पत्र में जो बातें लिखी जाती हैं वे सभी बातें तो लिखेगा ही, उसके अलावा आपका तीन एक्स्ट्रा बातें लिखी जाएँगी। यानी कि इंटरप्लीडर सूट में जो मुकदमे में बातें लिखी जाती हैं वह तो बैंक वाले को लिखना ही पड़ेगा, लेकिन आदेश पैंतीस नियम वन कहता है कि तीन बातें एक्स्ट्रा मुकदमे में इसे लिखनी पड़ेगी। यानी कि वह तीन बातें कौन कौन हैं, वहीं आपका तीन बातें एक्स्ट्रा आदेश पैंतीस के नियम वन में दी गई हैं। देखिए बेयर एक्ट, हर एक अंतराभिवाची वाद के वाद पत्रों में वाद पत्रों के लिए आवश्यक अन्य कथनों के अतिरिक्त, फिर एक बार समझिए इसको तो, यानी कि इसका मतलब ये हुआ कि मुकदमे में जो भी बातें लिखी जाती हैं वह इंटरप्लीडर सूट में भी लिखनी पड़ेंगी, लेकिन उन बातों के अतिरिक्त इंटरप्लीडर सूट में और कितनी बातें लिखनी पड़ेंगी? तीन बातें। अब तीन बातें देखिए, यह कथन होगा कि वादी प्रभारों या खर्चों के लिए दावा करने से भिन्न किसी हित का दावा विवाद की विषय वस्तु में नहीं करता है। तो बैंक वाले पर ही चलिए। बैंक वाला जब अंतराभिवाची वाद दायर कर रहा है तो एक लाइन लिखना पड़ेगा कि हजूर इस मुकदमे में हमारा केवल प्रभार या रेंट या चार्ज दिलवा दीजिए, माने हमारा हित इतना है कि हमें किराया मिल जाए और जो खर्चा है मुकदमे का वह मिल जाए, और लाकर के धन में मेरा कोई इंटरेस्ट नहीं है और कोई हित नहीं है, क्योंकि लाकर का धन बी डी का था और डी के मरने के बाद कौन दावेदार हैं, बी सी। हमें तो केवल जो लाकर का किराया बकाया था वह दिलवाइए और मुकदमे का क्या दिलवाइए, खर्चा। अगला देखिए, प्रतिवादियों द्वारा पृथकतः किए गए दावे कथित होंगे। यानी कि शुरुआती दौर से ही बताया जा रहा है कि इंटर इंटरप्लीडर सूट में जो मुख्य विवाद होता है वादी प्रतिवादी के बीच नहीं, बल्कि आपस में कौन लड़ाई करते हैं, प्रतिवादी। तो इस उदाहरण में बताइए तो आपस में कौन लड़ रहे हैं मुख्य रूप से, बी और सी। तो बी और सी को प्रतिवादी ए बना दे और ये लिख दे कि हजूर बी और सी एक दूसरे के अगेंस्ट में दावा कर रहे हैं, अर्थात बी और सी एक दूसरे के प्रतिकूल दावा कर रहे हैं। यानी कि बी कह रहा है कि हमें धन दिया जाए और ए कह रहा है कि लाकर का धन क्या किया जाए हमें। अतः दोनों के दावों में आपस में क्या हो रहा है, टकराव। यानी कि इसका मतलब कि बी और सी एक दूसरे के विपरीत इस लाकर के धन के बारे में क्या कर रहे हैं, दावा, क्लेम कर रहे हैं। तीसरा ये लिखना पड़ेगा कि यह कथन होगा कि वादी और प्रतिवादियों में से किसी भी प्रतिवादी के बीच कोई कंक्लूजन या दुसंधि या साजिश या साठ-गांठ नहीं है। अर्थात जब ए बी और सी के खिलाफ इंटरप्लीटर सूट फाइल करे तो ए को मुकदमे में ये लिखना पड़ेगा कि हमारा भले मैं बैंक मैनेजर हूँ, मेरी साठ गांठ न तो सी के साथ है न ही बी के साथ। यानी कि मैं ये मुकदमा साठ गांठ या दुसंधि दुसंधि या साजिश के तहत नहीं कर रहा हूँ, बल्कि सद्भावना में कर रहा हूँ और इसलिए कर रहा हूँ कि ये डिसाइड हो जाए कि बी और सी कौन हकदार हैं, ताकि मुझे छोड़िए, परित्राण दीजिए और मैं इनको पैसा देने के लिए लाकर का क्या हूँ, तैयार। भाई अब आइए आदेश पैंतीस नियम दो आइए। दावाकृत चीज का न्यायालय में जमा किया जाना, इसका मतलब अगर दावाकृत ऐसी है चीज कि वह न्यायालय में जमा की जा सकती है तो न्यायालय आदेशित कर सकेगा कि वह जो चीज़ है लाकर न्यायालय में क्या करो, जमा। तो आप लोग ये बताइए, अगर लाकर का धन है तो क्या न्यायालय में जमा करना उचित रहेगा? नहीं। क्यों नहीं रहेगा? क्योंकि हो सकता है न्यायालय से चोर उचक्के लेकर क्या हो जाए, पूरा धन भाग जाए, तो बैंक में ही सुरक्षित रहेगा। तो आगे हम बताएंगे कि न्यायालय चाहे तो वादी से कह सकता है कि तुम अपनी अभिरक्षा में सुरक्षित रखो, मैं फैसला करूंगा तब किसी को देना। या न्यायालय चाहे तो ये भी कह सकता है कि लाकर जो सामान है या जो वस्तु है वो कहाँ जमा कर दो, न्यायालय में। आइए आपका आदेश पैंतीस का नियम तीन देखा जाए। प्रतिवाद प्रक्रिया जहां प्रतिवादी वादी पर वाद चला रहा है, यहाँ उल्टा नियम लागू होगा। उल्टा नियम इसलिए लागू होगा कि यहाँ पूर्ववर्ती वाद को रोका जाएगा और पश्चातवर्ती वाद चलेगा। तो पहले इस नियम को पढ़ने के पहले आप सेक्शन टेन को पढ़िए। बताया गया सेक्शन टेन भाई, धारा दस को बताइए। तो अगर ए और बी में एक मुकदमा चल रहा है उसी विषय को लेकर, और उसी विषय को लेकर या तो ए या बी पश्चातवर्ती सूट, सबसीक्वेंट सूट या बाद में कोई दूसरा मुकदमा दायर करते हैं, तो सेक्शन टेन के अनुसार जो ये दूसरा मुकदमा है वह खारिज किया जाएगा कि उस पर रोक लगाई जाएगी।
तो स्वीकार किया जाएगा, इसमें कोई शक नहीं है, लेकिन रोक लगा दी जाएगी विचारण पर, यानी कि सुनवाई नहीं होगी। लेकिन न्यायालय मुकदमे को क्या कर सकेगा? माने स्वीकार करेगा, लेकिन सुनवाई पर क्या लगा देगा? रोक। तो बताइए, पहला मुकदमा रोका गया धारा दस में कि दूसरा? दूसरा। ये नियम याद रखिए। लेकिन अब थोड़ा दिमाग अस्थिर करके जानना है। अगर आपका मामला इंटरप्लीडर सूट का है और तो आदेश पैंतीस नियम तीन कहता है कि पहले मुकदमे को रोक दिया जाएगा और दूसरे मुकदमे को सुना जाएगा। तो अब आइए रोकवाइए पहला मुकदमा और दूसरे मुकदमे पर यहाँ क्या करवाइए, सुनवाई। अब आइए इसी उदाहरण में चलिए तो पहले। ये मार्कर चल रहा भाई, वहाँ से मार्कर फिर एक बार देखिए उदाहरण अच्छा से, उल्टा नियम चलेगा धारा दस का, अच्छे समझिए इसको। ए मान लीजिए एक व्यक्ति बैंक वाला है और बीसी आपका लाकर का धन मांग रहे हैं। अब समस्या ये है कि प्रतिवादियों में से एक यानी कि सी बैंक वाले के खिलाफ पहले से मुकदमा कर चुका है और मांग किया है कि लाकर का धन क्या दीजिए, मुझे दीजिए। इस उसी उसके बाद आपका जो डी का पुत्र बी था, ये बैंक वाले के पास पहुँच जाता है और कहता है कि धन मुझे दीजिए, लेकिन अभी भी मुकदमा दायर नहीं किया है। तो प्रतिवादियों में से सभी ने मुकदमा दायर किया है कि एक या कुछ ने, एक या कुछ ने, किसके खिलाफ? वादी के खिलाफ। तो ए अगर चाहे, ये मान लीजिए एक जनवरी को मुकदमा हुआ, तो ए क्या करता है कि चूंकि बी भी दावेदार उत्पन्न हो गया है और ए से मांग कर रहा है कि ये धन मेरा है, मुझे दिया जाए, तो अब प्रतिवादी कितने लोग मांग कर रहे हैं? दो। तो ए अब इंटरप्लीडर सूट दायर कर सकता है। ए मुकदमा दायर किया और दोनों को प्रतिवादी बनाया, किसको किसको? बीसी। और न्यायालय से कहा कि हजूर हमारा खर्चा दिलवा दीजिए।
प्रभार या चार्ज दिलवाइए और आप निर्णय दे दीजिए कि ये धन बी को दिया जाए कि सी को, और हमें इस विवाद से मुक्त करिए। मुक्त करिए मतलब जो शब्द लिखा है परित्राण किया जाए, माने मुक्ति की मांग कर रहा है। कौन कर रहा है? ए। लेकिन प्रभार और क्या मांग रहा है? खर्चा। इसके बाद हमें छोड़िए। तो अब ऐसी दशा में जब एक प्रतिवादी ही मुकदमा चला रहा था बैंक मैनेजर पर और आपका दूसरा भी आ गया, तो बैंक मैनेजर क्या करे? बी और सी के खिलाफ इंटरप्लीडर सूट दायर करे और जिस न्यायालय में सी ने बैंक के खिलाफ मुकदमा किया था उस न्यायालय को सूचना दे दे कि भाई हमारे यहाँ इंटरप्लीडर सूट दायर कर दिया गया है और आप पहला जो मुकदमा सी ने आपके न्यायालय में किया था अब उसे रोक दिया जाए और ये दूसरा मुकदमा चलेगा। यानी कि पहला मुकदमा रोका गया और कौन सा मुकदमा अब चलेगा? जो दूसरा दायर किया गया है इंटरप्लीडर सूट। लेकिन सतर्क ये रहना कि पहले मुकदमे में जो मुकदमा दायर किया गया था वह सभी प्रतिवादियों ने दायर नहीं किया था, एक या एक से अधिक ने। और दावेदार अब कितने हो गए? दो। तो भाई कैसे डिसाइड हो? तो सबसे अच्छा तरीका है कि बैंक वाला क्या दायर कर दे, इंटरप्लीडर सूट। तो पहला मुकदमा रोका जाएगा जो ए और सी के बीच है और दूसरा मुकदमा क्या होगा? चलेगा। उल्टा नियम है, थोड़ा सतर्क रहिएगा। अब आइए आदेश आपका पाँच का नियम चार देखा जाए। पहली सुनवाई में प्रक्रिया, फर्स्ट हियरिंग में कोर्ट क्या कर सकता है? देखिए, पहली सुनवाई में न्यायालय घोषित कर सकेगा कि वादी दावाकृत चीज के संबंध में प्रतिवादियों के प्रति सभी दायित्व से उन्मोचित हो गया है, उसे उसके खर्चे अधिनिर्णित कर सकेगा और वाद में से उसे खारिज कर सकेगा। तो पहला नियम बैंक वाला पर ही चलिए। जैसे ही फर्स्ट हियरिंग हुई तो न्यायालय अब क्या कर सकता है? तो आपका कह सकते हैं जो वादी हैं उसको मुक्त कर सकता है कि ये लो अपना प्रभार, ये लो अपना खर्चा और तुम मुकदमे से कहाँ हो जाओ? बाहर।
भाई भाई बैंक वाले को क्या न्यायालय दिलवा दे पहली सुनवाई में? खर्चा दिलवा दे। उसके बाद उसको जो किराया उराया बाकी है वह दिलवा दे और मुकदमे से खारिज कर दे। यानी कि कहेगा कि तुम मुकदमे से अब कहाँ हट जाओ, बाहर। अब समस्या ये है कि जब वादी रहा ही नहीं तब क्या होगा? कोई ना कोई तो वादी बनाया ही जाएगा। तो अगला नियम देखिए, यदि यह समझता है कि न्याय या सुविधा की दृष्टि से ऐसा करना अपेक्षित है तो वह वाद का अंतिम निपटारा हो जाने तक सभी पक्षकारों को बनाए रख सकेगा। इसका मतलब ये हुआ कि न्यायालय चाहे तो किसी को हटाएगा नहीं जब तक मुकदमे में फैसला न हो जाए, एक को क्या रहेगा, बनाए रख सकेगा। यानी कि न्यायालय के पास दो विकल्प हैं, या तो वादी का किराया और खर्चा देकर मुकदमे से क्या किया जाए, बाहर, या लास्ट तक उसको मुकदमे में पक्षकार क्या किया जाए, बनाए रखा जाए। ये किसका विवेक है? न्यायालय का। खंड दो देखिए, जहाँ न्यायालय यह निष्कर्ष निकालता है कि पक्षकारों की स्वीकृतियाँ या अन्य साक्ष्य उसे ऐसा करने के लिए योग्य कर देते हैं जहाँ कि वह दावाकृत पर चीज पर के हक का न्याय निर्णय कर सके, तो ऐसी दशा में आपका कह सकते हैं कि पक्षकारों के बीच विवादक बनेगा और विवादक का अब आपका विचारण किया जाएगा। अब जो आपका यहाँ थोड़ा सतर्क रहना है, अगर ए को मुकदमे से हटा दिया गया तो जो प्रतिवादी हैं इन्हीं में से एक या एक को अधिक को अब क्या बना दिया जाएगा, वादी। यानी कि सी ए जब हट गया तो सी को न्यायालय क्या बना दिया, वादी, और डी अब क्या हो गया, प्रतिवादी, और दोनों आपस में खूब क्या करें, लड़ाई करें। भाई आपका या न्यायालय ये भी कर सकता है कि ए को रहने दे सकता है और प्रतिवादियों में से किसी को क्या बना दे, ए के साथ जोड़ दे कि वादी तुम रहो और बी को प्रतिवादी, क्योंकि एक को वादी होना क्या है, आवश्यक। अब सी, अब ए मुख्य विवाद नहीं है के बीच, अब कौन कौन आपस में लड़ेंगे, सी और कौन सा बी। भाई ए तो अपना बस ये है कि नाम मात्र का वादी है, इसको कोई मतलब ज़्यादा नहीं है। अगला देखें, हाँ हाँ बना सकता है, एक को बनाना पड़ेगा, ए के साथ जोड़ना पड़ेगा। अगर ए को हटा दिया गया पूरी तरह तो भाई वही वादी हो जाएगा सी या बी, और ए को नहीं हटाया गया तो ए के साथ किसी को क्या करना पड़ेगा, बी या सी को वादी के रूप में अटैच कर दिया जाएगा, क्योंकि भाई मुख्य विवाद तो वादी से है नहीं, मुख्य विवाद तो किसके बीच है, पैसा रुपया को लेकर बी तथा सी। अब न्यायालय विवादक तथ्य बनाएगा, सुनवाई करेगा, फैसला करेगा। अब जो फैसला करेगा मान्य होगा। लास्ट देखिए आपका अभिकर्ता और अभिधारी अंतरावादी अंतराभिवाची वाद दायर नहीं कर सकेंगे। यहाँ जो आपका शब्द दिया गया है वह समझने में दिक्कत होती है, नए लोगों को तो बिल्कुल नहीं आएगा। एक बार नए लोग अगर बेयर एक्ट पढ़ भी लें तो सिर के ऊपर से ही निकल जाएगा, लेकिन बेयर एक्ट पढ़ने से पहले एक कंसेप्ट बनाइए और उसी कंसेप्ट पर हम चलते हैं। देखिए आपका दो यहाँ रिलेशन दिए गए हैं, एक आपका प्रिंसिपल और एजेंट का और दूसरा लैंडलॉर्ड यानी कि भूस्वामी और टेनेंट का यानी कि किराएदार का। भाई आपका अभिधारी न आए तो उसको आप लिख लीजिए किराएदार। बेयर एक्ट में न आए समझ में अभिधारी जिसको, आपका किराएदार या टेनेंट न आए तो लिख लीजिएगा। अभिधारी मतलब क्या हुआ, किराएदार। अब आइए पहले तो आपका मालिक और प्रिंसिपल और एजेंट चला जाए। देखिए भाई मालिक और अभिकर्ता, देखिए आपका कॉन्ट्रैक्ट में आगे पढ़ना भी है। मालिक और एजेंट के रिलेशन को ही अभिकरण कहा जाता है या एजेंसी कहा जाता है, यानी कि अभिकरण। तो अगर कोई पूछे कि अभिकरण क्या है, एजेंसी क्या है, तो आपका जवाब रहेगा मालिक और अभिकर्ता के बीच के संबंध को हम क्या कहते हैं, अभिकरण। अपने मन से हम नहीं बता रहे हैं, परिभाषित किया गया है कॉन्ट्रैक्ट का सेक्शन 182, 182।
मालिक एजेंट को नियुक्त करता है। एजेंट अगर कारोबार के अनुक्रम में in the course of business कोई कार्य करता है तो वह कार्य केवल एजेंट का ही नहीं होता, मालिक का भी होता है। एजेंट के कार्य से मालिक जिम्मेदार होता है। इनका दायित्व ज्वाइंट और सेपरेट दोनों होता है। मालिक ये नहीं कह सकता कि ये कार्य हमारे एजेंट ने किया है। अर्थात इनका दायित्व आपका संयुक्त और पृथक दोनों होता है। अभिकरण के सृजन के लिए अब कॉन्ट्रैक्ट पढ़ाया जाएगा, धारा 25 तो फिर आएगा। प्रतिफल की आवश्यकता नहीं है। अगर मालिक ने किसी को एजेंट नियुक्त किया तो एजेंट द्वारा प्रतिफल देने की कोई आवश्यकता नहीं। ये सेक्शन 185 में जाएगा। एजेंसी की हम परिभाषा बताए एक सौ बयासी में, प्रतिफल की बात नहीं किए, प्रतिफल की बात 185 में जाएगा कॉन्ट्रैक्ट के। अब आगे चलिए, तो क्या ये जो एजेंट हैं अपने मालिक के खिलाफ इंटरप्लीडर सूट दायर कर सकता है कि नहीं? नहीं। अब आइए, ए मालिक हैं और बी एजेंट हैं, तब तक एक और व्यक्ति सी आ गया और सी बी से मांग कर रहा है कि ए ने जो तुम्हें वस्तु दी है वह उस वस्तु का हकदार मैं हूँ, मुझे ये वस्तु दे दो। अब बी बेचारा सकते में आ गया। अब कैसे सकते में आ गया कि असली मालिक तो हमारे कौन थे, ए थे, और ये नया आ गया मालिक और सी आ गया और कह रहा है कि हमें क्या करो, ये रकम दे दो, ये वस्तु दे दो। तो क्या बी ए और सी के खिलाफ इंटरप्लीडर सूट दायर करके ये मांग कर सकता है नहीं, न्यायालय से कर सकता है कि नहीं कि कौन मालिक है इसका निर्धारण करिए? नहीं भाई, नहीं कर सकता। और यही नियम आपका किराएदार में भी लागू होगा। लेकिन अब लेकिन वाला ही खतरनाक चीज है। देखिए जो लेकिन वाला आपका है वही खतरनाक चीज है और लेकिन को ही अच्छे से पढ़ना है। लेकिन अगर कोई व्यक्ति मालिक के अधीन हक की मांग करता है तब भाई इंटरप्लीडर सूट दायर होगा। मालिक के हक के अधीन कैसे दायर करेगा, अब सतर्क रहिए। फिर एक बार, ए मालिक था, बी को कोई संपत्ति दिया, ए मर गया और इसके पुत्र पुत्री बना लिया जाए सी तथा डी।
अब सी ए के हक के अधीन मांग करते हैं, डी भी किसके हक के अधीन मांग करता है? ए के। और दोनों लोग एजेंट से मांग करते हैं कि हमारे पिताजी ने जो सामान आपको दिया है, अब डी सी मांग करती है कि हमें दिया जाए और डी मांग करती है कि हमें दिया जाए। तो ऐसी दशा में अगर मालिक के हक के अधीन दो दावेदार हो गए, तब तो जो एजेंट हैं क्या कौन सा मुकदमा दायर कर सकता है? Inter pleader suit.